हाय एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल Rk Study पे। मैं हूं Ravindra Kumar. गाइज आज हो गया है 10 दिसंबर, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। गाइज UP Free tablet वितरण Yojana से रिलेटेड एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है, जो अभी मीटिंग के बाद एक फैसला लिया गया है, जो आप सभी को बहुत ही जल्द जो टैबलेट या स्मार्टफोन बांटना है उसकी जो अपडेट है आ चुकी है। तो गाइस सबसे पहले आपको ट्विटर हैंडल अकाउंट पे ले चलते हैं जहां पे ट्वीट किया गया है। उससे पहले कि यदि चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड आपको वीडियो इस चैनल पे मिलती रहती है। तो चलिए सबसे पहले ट्विटर हैंडल अकाउंट पे चलते हैं। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ यूपी का ट्विटर हैंडल अकाउंट है, जहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे हेडलाइन में लिखा गया 22 घंटा पहले अपडेट दी गई है कि फ्री स्मार्टफोन टैबलेट की जो तारीख है वो तय हो चुकी है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं जी न्यूज़ जो डॉट इंडिया है डॉट कॉम पे दिखाया गया है। Free tablet and smartphone, free smartphone और टैबलेट का इंतज़ार हुआ खात्मा। ठीक है, तो सबसे पहले ये जो यहाँ पे दिख रहा है इसको लिंक को क्लिक करते हैं, इसको क्लिक करते हैं और डायरेक्ट हम लोग चलते हैं। ठीक है, तो गाइस लिंक को जैसे क्लिक करेंगे कब कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा, जहाँ पे नीचे देख सकते हैं यहाँ पे जी न्यूज़ जो है उस पर ये अपडेट दी गई है, इंडिया का जी न्यूज़ जो है। और यहाँ पे देख सकते हैं हेडलाइन में लिखा गया है कि free tablet and smartphone, free smartphone tablet का इंतज़ार हुआ ख़त्म, तय हुई तारीख। जानकारी के मुताबिक स्मार्टफोन की सप्लाई आईटीआई विभाग को, जो आईटी विभाग है, आईटी विभाग को 20 दिसंबर से शुरू होने की उम्मीद है। इसके बाद टैबलेट की आपूर्ति शुरू हो जाएगी। अब यहाँ पे जो लास्ट जो डेट है वो आ चुकी है, तो फटाफट से जो हमारा डेट है वो देखते हैं। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं UP Free tablet smartphone जो योजना है, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार प्रदेश के छात्रों को मुफ्त में टैबलेट और स्मार्टफोन देने की तैयारी लगभग पूरी कर ली है। यानी जितने भी तैयारियां हैं सारे के सारे जो पोर्टल बनाने थे, नाम लिस्ट जो था, सभी के सभी उनके पास डेटा इकट्ठा हो चुका है। स्मार्टफोन या टैबलेट जो भी है वो भी बन के तैयार हो चुका है। योगी सरकार छात्रों को पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन के जन्मदिन के मौके पर टैबलेट स्मार्टफोन का वितरण शुरू करेगी। और अटल बिहारी वाजपेयी जो जी हैं उनका जो जन्मदिवस है वो 25 दिसंबर से है। ठीक है, 25 दिसंबर को है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि शुरुआती चरण में 2.5 लाख टैबलेट और दस लाख पचास हज़ार स्मार्टफोन बांटे जाएगी। पहले चरण में 2.5 लाख टैबलेट और दस लाख पचास हज़ार स्मार्टफोन बांटे जाएगी। अब सोच सकते हैं यहाँ पे कि 2.5 लाख टैबलेट यानी टैबलेट की मात्रा यहाँ पे कम है और यहाँ पे जो स्मार्टफोन है उसकी मात्रा ज़्यादा है। और आगे नीचे क्या लिखा है चलिए पढ़ते हैं। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं इन कंपनियों को मिलेंगे स्मार्टफोन, माने कौन सी कंपनी का मिलेगा यहाँ पे देख सकते हैं। जानकारी के मुताबिक स्मार्टफोन की सप्लाई आईटी विभाग को 20 दिसंबर से शुरू होने की उम्मीद है। इसके बाद टैबलेट की आपूर्ति शुरू हो जाएगी। छात्रों को इसका विवरण 25 दिसंबर से करने की तैयारी है। इसमें टैबलेट के लिए विस्टल, सैमसंग और यहाँ पे देख सकते हैं नाम भी दिया गया है विस्टल, और यहाँ पे दिया गया है सैमसंग और एसर यानी सेलकॉन, और स्मार्टफोन के लिए लावा, सैमसंग, ठीक है, इस टाइप के जितने भी कंपनियां हैं वो सारे के सारे भाग लिए हैं।
आगे देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे लिखा गया है कि डीजी शक्ति नाम से पोर्टल बनाया गया है, जिसे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जल्द ही लॉन्च करेंगे। इस पोर्टल के जरिए स्मार्टफोन और टैबलेट का वितरण होगा और भविष्य के छात्रों को पढ़ाई के लिए भी उपयोगी सामग्री भी उपलब्ध कराई जाएगी। ठीक है, दावा किया गया है कि सरकार की ओर से स्मार्टफोन और टैबलेट की जो खरीद के लिए जेम पोर्टल पर अब तक का सबसे बड़ा टेंडर जारी किया गया है, जो 47 करोड़ कह सकते हैं, 4700 करोड़ रुपए में इनकी खरीदारी हुई है। ठीक है, यानी कह सकते हैं कि यहाँ पे 4700 करोड़ रुपए की जो खरीद टैबलेट या स्मार्टफोन है उसकी खरीदारी हुई है, लगभग इतने की यहाँ पे खरीदारी दिखाया गया है। तो गाइज यहाँ पे आप सभी लोग को जो वितरण का जो डेट बताया जा रहा है वो 25 दिसंबर, ठीक है, यानी 25 दिसंबर से जो है वो बंटना स्टार्ट हो जाएगा स्टूडेंटों को। और 20 तारीख से जो है जो 20 तारीख है यानी 20 दिसंबर से यहाँ पे जो आईटी कंपनी जितने भी कंपनियाँ हैं जितने ने टेंडर लिया वो सारे सारे यहाँ पे आपूर्ति कर देंगे। यानी जब वहाँ पे आ जाएगा इसके बाद फिर हम लोग की लिस्ट जारी होगी, नाम जारी होगी और सबको मिलेगा। ठीक है, तो आई होप कि आप सभी लोग यहाँ पे समझ गए होंगे कि आपको 25 दिसंबर से जो है लास्ट डेट ये आ चुका है, 25 दिसंबर से आपका जो स्मार्टफोन या टैबलेट बटना है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो आई होप कि आप सभी लोग यहाँ पे आप जितने भी चीज़ें हमने बताया आप लोग समझ गए होंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। आई होप कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।